किसी डिफरेंशियल इक्वेशन को सोल्व करने के लिए आप शुरुआत कहाँ से करेंगे? देखिए, सर्वप्रथम आप उस डिफरेंशियल इक्वेशन की पहचान करें, उसके ऑर्डर की, डिग्री की, उसके बाद उसके टाइप की, कि वो कौन से टाइप की है। जैसे first order and first degree अभी हम ले रहे हैं, उसमें वेरिएबल में सेपरेबल हो सकती है, होमोजीनियस हो सकती है और लीनियर हो सकती है, कोई भी हो सकती है। अब पहचान क्यों करना है तो उसका भी एक कारण मैं आपको बताता हूँ। देखिए, यदि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है तो उसको सोल्व करने का मेरे पास एक पर्टिकुलर मेथड है, होमोजीनियस और वेरिएबल में सेपरेबल का भी अपना अपना एक पर्टिकुलर मेथड है। उस मेथड को मैं कब अप्लाई कर पाऊँगा? जब मुझे उस टाइप की इक्वेशन को पहचान करना आएगा। तो यहाँ पर हमने अपना पहला एग्जाम्पल लिया है, तो आप देख सकते हैं कि इस इक्वेशन को मैं कुछ इस फॉर्म में लिख सकता हूँ, यानी ये first order and first degree की डिफरेंशियल इक्वेशन है। उसके बाद आप क्या करते हैं, जैसे ही पता लगता है कि first order and first degree की है, यहाँ पर आप D Y upon D x को अकेला कर देते हैं। अकेला करने के लिए मैं both side one plus x square का डिवाइड करता हूँ। क्या करता हूँ? वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिवाइड करता हूँ, तो ये कुछ इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। अब वेरिएबल में सेपरेबल का कैसे पता करते हैं, उसमें dy के साथ केवल हम फंक्शन ऑफ y भेज सकते हैं, dx के साथ केवल फंक्शन ऑफ x भेज सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पॉसिबल नहीं, हम इन दोनों को चाह कर भी अलग नहीं कर सकते। तो फिर हम होमोजीनियस पर आते हैं, तो होमोजीनियस भी नहीं है, तो अब आते हैं हम लीनियर पर। तो लीनियर हम जानते हैं कि किस फॉर्म में लिखी जा सकती है, p function of x y is equal to q function of x के फॉर्म में लिखी जा सकती है, या आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, नीचे x आ रहा है तो यहाँ पर फंक्शन ऑफ x, यहाँ पर फंक्शन ऑफ x, ऊपर y आ रहा है, तो इस प्रकार से भी आप याद रख सकते हैं। अब लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन जैसे ही पता लगता है तो हम इसका सॉल्यूशन पर आते हैं। सॉल्यूशन क्या होता है, ऊपर कौन आ रहा y, multiply with integrating factor is equals to q multiply with integrating factor का integration plus c. Integrating factor क्या होता है, यानी I F क्या होता है, वो होता है अपना e to the power p function of x का integration with respect to x. यहाँ पर p function of x क्या है, one upon one plus x square है, q function of x है e to the power tan inverse x upon one plus x square है।
अब देखिए यहाँ पर p का मैं इंटीग्रेशन करूँ विथ रेस्पेक्ट टू x, क्योंकि यहाँ पर मुझे क्या चाहिए, इंटीग्रेशन ऑफ p चाहिए विथ रेस्पेक्ट टू x। हम जानते हैं कि one upon one plus x square का इंटीग्रेशन होता है टेन इनवर्स एक्स, तो ये यहाँ पर पुट करूँ तो मेरा I F आता है e to the power tan inverse x. अब I F को मैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर को अपने इस फॉर्मूले में पुट करूँ तो आएगा मेरा e to the power tan inverse x q, q यहाँ पर अपना है tan inverse e to the power tan inverse x upon one plus x square multiply with I F e to the power tan inverse x d x plus c. अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो है इसका इंटीग्रेशन करना। और डिफरेंशियल इक्वेशन में यदि दूसरी प्रॉब्लम आती है, यानी हम जहाँ पर स्टक हो जाते हैं वो है इंटीग्रेशन। तो आप इंटीग्रेशन की बहुत अच्छी प्रैक्टिस करके चलें। यहाँ पर यदि मैं e to the power tan inverse x को टी मान लूँ, क्या मान लूँ, टी मान लूँ, e to the power tan inverse x upon one plus x square d x is equals to हम डी टी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर टी, इसको टी माना या हाँ इसको टी लिख दिया और e to the power tan inverse x upon one plus x square को हमने क्या लिख दिया, डी एक्स को डी टी लिख दिया प्लस सी। तो यहाँ से t square by two plus c आता है। टी की वैल्यू पुट करें, टी की वैल्यू क्या है, e to the power tan inverse x है, तो यहाँ पर आता है अपना e to the power tan inverse x का square upon two plus c. इसे हम क्या लिख सकते हैं, वाई ये e to the power tan inverse x e to the power two tan inverse x multiply with one by two plus c. ये अपना है इसका रिक्वायर्ड answer. तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर क्या किया, पहले पहचान किया कि कौन से ऑर्डर कौन सी डिग्री, उसके बाद उसके टाइप पर आए, उस टाइप को किस प्रकार से सोल्व करते हैं, तो हम उस पर आते, आते हैं तो हम उसको आसानी से सोल्व कर पाते हैं। अब नेक्स्ट question, सर्वप्रथम आप पता लगाएंगे कि इसका डिग्री एंड ऑर्डर क्या है। तो आप देख सकते हैं first order and first degree की है। जैसे ही पता लगा तो यहाँ पर d y upon d x को अकेला कर दिया, ये अपना किस टाइप का है, इस टाइप की लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। पहले तो हमने चेक करना है कि वेरिएबल में सेपरेबल नहीं है, होमोजीनियस भी नहीं है। इसका सोल्यूशन क्या होता है, ये अपना फॉर्मूला है। तो हम इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर p function of x है one upon one plus x square, q function of x tan inverse x upon one plus x square है। अब मुझे इंटीग्रेटिंग फैक्टर के लिए इसका क्या चाहिए, इंटीग्रेशन चाहिए p का विथ रेस्पेक्ट टू x। तो ये आएगा अपना tan inverse x। Integrating factor क्या होता है, I F is equal to e to the power integration of p with respect to x, यानी e to the power tan inverse x। यहाँ तक आ गया। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर y के साथ इंटीग्रेटिंग फैक्टर, q के साथ integrating factor with and with respect to x integration plus c। या ऐसे देख लें कि ऊपर y आ रहा है, जनरल तरीका याद रखने का, मल्टीप्लाई विथ q, q यहाँ पर अपना tan inverse x upon one plus x square है और dx plus सी। अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, इसका इंटीग्रेशन करना। सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, इसका इंटीग्रेशन करना। यहाँ पर tan inverse x को मैं t मानूं तो मैं d x upon one plus x square is equal to d t लिख सकता हूँ। यानी यहाँ पर आया अपने पास t e to the power t d t plus c. T e to the power t का इंटीग्रेशन हम जानते हैं आईलेट से। आईलेट के अनुसार मैं इसको फर्स्ट मान सकता हूँ, सेकंड मान सकता हूँ। इंटीग्रेशन करूँगा तो मेरे पास आएगा फर्स्ट को छोड़ा सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन, सेकंड का इंटीग्रेशन, फिर पूरे का integration e to the power t plus c. और टी हमने किसको माना है एक्चुअल में, यहाँ पर टी किसको माना है, tan inverse x को माना है। तो minus one e to the power t मैं बाहर ले लेता हूँ, प्लस सी इधर आ गया y e to the power tan inverse x. तो ये आ जाता अपना इसका रिक्वायर्ड सॉल्यूशन, जो मेरे ख्याल से आपको समझ आया है कि हमने इसे कैसे प्राप्त किया है। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट प्रॉब्लम पर। देखिए नेक्स्ट प्रॉब्लम काफ़ी अच्छी प्रॉब्लम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इसे कुछ इस फॉर्म में लिख सकता हूँ, इज इक्वल्स टू जीरो, यानी ये अपनी first order and first degree differential equation है। जैसे ही पता लगता है तो हम यहाँ पर d y upon d x को अकेला करते हैं। क्या करते हैं, d y upon d x को अकेला करते हैं। अकेला करने के लिए आप देख सकते हैं कि मैं यदि इसको उस तरफ लेकर जाऊं, x one minus x square d y, या इसको इस तरफ ले आऊं तो two x square y minus y minus a x cube d x is equals to zero. या आप ऐसा ना करें तो ऐसा भी कर सकते हैं, इस पूरे में डी एक्स से डिवाइड कर दीजिए, इससे भी डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ पर d y upon d x two x square y two x square minus one y को बाहर ले लीजिएगा, upon x one minus x square a x cube upon x one minus x square आता है। अब यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये कुछ इस टाइप की है, ठीक है, यानी अपनी लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन को सोल्व कैसे करते हैं हम, उसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर का मीनिंग क्या है, e to the power p का integration with respect to x. तो यहाँ पर p two x square minus one upon x one minus x square है, इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। अब इसका इंटीग्रेशन आप देख सकते हैं, मैं सीधा नहीं कर सकता, किससे करना पड़ेगा, पार्शियल फ्रैक्शन से करना पड़ेगा। पार्शियल फ्रैक्शन के लिए मैं यहाँ पर p को पार्शियल फ्रैक्शन में पहले तोड़ता हूँ। पार्शियल फ्रैक्शन में तोड़ने के लिए a upon x plus b upon one plus x plus c upon one minus x. ऐसा क्यों आया, क्योंकि वन माइनस एक्स स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ one minus x multiply with one plus x, अपने a square minus b square के फॉर्मूले से। तो यहाँ पर जब हम इसको सोल्व करके कैलकुलेट करेंगे तो a is equal to minus one आएगा, B is equals to आएगा माइनस वन बाई टू और सी इज इक्वल्स टू आएगा वन बाई टू। ठीक है, ये यहाँ पर पुट करें तो माइनस वन अपॉन एक्स का integration minus one by two का integration plus one by two का इंटीग्रेशन। अब इस पूरे में से यदि मैं माइनस साइन बाहर ले लूँ और उसके बाद जैसे माइनस साइन बाहर लूँगा तो ये क्या बनेगा, एक्स माइनस वन बनेगा और उसके साथ इंटीग्रेशन कर दूँ तो वन अपॉन एक्स का लोग एक्स यहाँ पर log one plus x one by two यहाँ आएगा इसके साथ प्लस का, ये इसके पावर में चला जाएगा। यहाँ पर एक्स माइनस वन का log x minus one और ये इसके पावर में आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद मैं यहाँ पर log की प्रॉपर्टी लगा दूँ। Log की प्रॉपर्टी से ये सारे एक दूसरे के मल्टीप्लाई में आएंगे और यहाँ पर log की प्रॉपर्टी से अपना एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर, देखिए ये सब एक दूसरे के मल्टीप्लाई में आएंगे क्योंकि हम जानते हैं log m plus log n is equal to log m n होता है। और यहाँ पर इन दोनों को जब अंडर रूट में लेंगे तो यहाँ पर अगेन अपना a minus b into a plus b is equal to a square minus b square का फॉर्मूला लगेगा, जिससे x square minus one under root में आ जाएगा। अब अगेन log की प्रॉपर्टी लगाए तो ये माइनस साइन कहाँ आएगा, यहाँ आ जाएगा इनके पावर में, तो ये आएगा अपना log one upon log one upon x under root of x square minus one. अब इसे मैं यहाँ पर पुट करूँ, इसे मैं यहाँ पर पुट करूँ इस फॉर्मूले में, तो I F is equals to आएगा e to the power log this, और हम जानते हैं log और ई एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, अपने पास आएगा केवल ये। अब सॉल्यूशन की ओर बढ़ते हैं। Y multiply with integrating factor one upon x under root of x square minus one. अब इस तरफ q, q यहाँ पर अपना क्या है, ये अपना q है, a x square upon one minus x square multiply with one upon x under root of x square minus one. यहाँ पर देख सकते हैं केवल x बचेगा, डी एक्स प्लस सी। जब मैं इसका इंटीग्रेशन करता हूँ, इंटीग्रेशन किसके द्वारा करेंगे, यहाँ पर हम t मानकर इंटीग्रेशन करेंगे, तो इसका इंटीग्रेशन आएगा अपना a upon under root of x square minus one plus c.
Y x under root of x square y one upon x under root of x square minus one is equals to a upon under root of x square minus one plus c. अब यहाँ पर इंटीग्रेशन कैसे किया वो भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। देखिए हम जब इसको सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, माइनस साइन बाहर लेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस वन आएगा यहाँ पर भी, और ये one plus one by two power क्या होगा अपना थ्री बाई टू, ये ऊपर आकर क्या हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू। अब इसको मैं टी मानूँ, इसको क्या मानूंगा, टी मानूंगा, तो two x d x is equal d t यानी x d x is equal d t by two आएगा। फिर हम जब t to the power minus three by two का इंटीग्रेशन करेंगे तो अपॉन में भी माइनस वन बाई टू आएगा, ये माइनस एक दूसरे कैंसिल करके अपने पास क्या बचेगा, केवल यह बचेगा। तो आज की video में इतना ही काफ़ी है, बाकी आ, नेक्स्ट video में बहुत सी प्रॉब्लम हम सोल्व करेंगे। आपने इस video को देखा उसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद, आभार। कोई सजेशन है तो सजेस्ट करें, और आपके पास कोई Question है और आपको कहीं पर video में कोई प्रॉब्लम लगी है तो उसे कमेंट में लिख दीजिएगा, उसे नेक्स्ट video में इम्प्रूव किया जा सके, इसके लिए मैं आपका आभार व्यक्त करूंगा।